अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम बात करने जा रहे हैं vygotsky की थ्योरी की, ठीक है जी। साइकोलॉजिस्ट थे हमारे पास vygotsky और इन्होंने इनकी बहुत अर्ली एज में इनकी डेथ हो गई थी ड्यू टू ट्यूबरकुलोसिस, ठीक है जी। थर्टीज़ में इनकी डेथ हो गई थी। हम इनकी थ्योरीज को डिस्कस करेंगे। इनकी थ्योरी में क्या क्या पॉइंट्स हैं जिसमें हमारे पास आता है जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट, ठीक है जी, ये उसकी लेयर्स आ जाती हैं हमारे पास, हम इनको डिस्कस करेंगे। हम स्कैफोल्डिंग को डिस्कस करेंगे, लैंग्वेज एंड थॉट को डिस्कस करेंगे और जो जो इन्होंने पॉइंट्स दिए थे लैंग्वेज एंड थॉट से रिलेटेड, ठीक है जी, वो डिस्कस करेंगे और एंड में को इवेलुएट करेंगे, ठीक है जी। सो let's start. सबसे पहले बात करते हैं जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट की, ठीक है जी। It is a very close circle of child of what he can do and what he can't do. ये बच्चे का वो सर्कल होता है, उसकी वो लिमिट्स होती हैं कि जो काम वो कर सकता है और जो काम वो नहीं कर सकता। What he can do and what he can't do, ठीक है जी। Zone of proximal development is Vygotsky's term for the range of tasks that are difficult for the child to master alone, that but that can be learned with guidance and assistance of adults or more than more skilled children. इस लेयर में हमारे पास जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट में क्या आता है, बच्चे के तीन किस्म के टास्क होते हैं, ठीक है जी। एक जो वो कर सकता है और एक जो वो नहीं कर सकता और एक जो वो किसी की गाइडेंस में कर सकता है। तो जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट में बेसिकली उन उन टास्क को हम डिस्कस करेंगे कि जिनको बच्चा कर सकता है लेकिन किसी की गाइडेंस में, ठीक है जी। इसमें हमारे पास तीन लेयर्स आती हैं इस सर्कल में। इसको हम एज अ सर्कल कंसीडर करते हैं जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट को, ठीक है जी। जिस तरह यहाँ पर एक सर्कल आपको शो किया गया, इसमें ये थ्री लेयर्स हैं, ठीक है जी, ए बी और सी। जो लेयर नंबर ए है इसको हम नाम देते हैं इनर मोस्ट लेयर या फिर lower limit of zone of proximal development. और जो लेयर बी है उसको हम नेम देते हैं मिडल लेयर या फिर upper limit of zone of proximal development, ठीक है जी। और जो थर्ड लेयर है उसको हम कहते हैं आउटर मोस्ट लेयर। अब ये जो हमारे पास इनर मोस्ट लेयर है इसका क्या मतलब है, the level of skill reached by child working independently. ये वो वाले काम हैं, वो वाली स्किल्स हैं जो बच्चा इंडिपेंडेंटली परफॉर्म कर सकता है, ठीक है जी। कोई उसको गाइड नहीं करेगा, कोई उसकी हेल्प नहीं कर रहा होगा, इंडिपेंडेंटली बच्चा जो काम परफॉर्म कर सकता है उनको हम क्या कहते हैं कि वो इस लिमिट में एग्जिस्ट कर रहे हैं, ठीक है जी। Things what child can do with respect to his age. बच्चा अपनी एज के मुताबिक वो टास्क परफॉर्म कर सकता है किसी भी गाइडेंस के बगैर। For example, nursery class student can differentiate और आइडेंटिफाई थिंग्स। जो नर्सरी क्लास का बच्चा होता है वो आसानी से चीज़ों को डिफ्रेंशिएट कर सकता है, उनको आइडेंटिफाई कर सकता है, चीज़ों में फ़र्क बता सकता है कि क्या कौन सी चीज़ है, क्योंकि उस एज के बच्चे को ऑलरेडी सारी चीज़ों के नाम तकरीबन पता चल चुके होते हैं जो उसके आसपास की चीज़ें होती हैं, ठीक है जी। जिस तरह उसको ये पता चल चुका होता है कि ये वाटर क्या है, ठीक है जी, उसको खाने का पता चल चुका होता है और उसको अपने मदर फादर मतलब चीज़ों को आइडेंटिफाई करना वो जान चुका होता है। ठीक है जी, तो बच्चे की एज के हिसाब से जो स्किल्स उसको आती हैं वो वाली जो होती हैं वो होती हैं इस लिस्ट में आती हैं। ठीक है जी, सेकेंड वन हमारे पास आती है middle layer, the layer of additional responsibility. ठीक है जी, ये एडिशनल एक रिस्पॉन्सिबिलिटी हम बच्चे पर देते हैं। कैसे? The child can accept with assistance of an able instructor. ये वो वाली रिस्पॉन्सिबिलिटी है जिसको बच्चा तब संभाल सकता है अगर उसको कोई इंस्ट्रक्टर अवेलेबल हो, कोई उसको समझाए, कोई उसको सुपरवाइज करे। ठीक है जी, बच्चा उसको अंडर कंट्रोल सुपरविजन परफॉर्म करता है। ठीक है जी, सम पर्सन गाइड हिम, कोई कोई उसको गाइड करेगा तो फिर वो परफॉर्म कर पाएगा, वरना वो नहीं कर पाएगा। जिस तरह के प्लस माइनस के क्वेश्चंस। ठीक है जी, बच्चा वन टू क्लास का जब होता है तो आप उसको प्लस माइनस के क्वेश्चंस कोई सिखाएगा तो उसको समझ आएगी, वरना खुद से उसको समझ नहीं आएगी। ठीक है जी, नेक्स्ट हमारे पास आता है outer most layer. Outer most layer में क्या होता है? Things which child can't do even under control supervision. ये वो वाले काम होते हैं जो बच्चा हरगिज़ नहीं कर सकता, इवन कोई उसको समझाए, ठीक है, कोई उसको सुपरवाइज करे, कोई उसको गाइड करे, फिर भी वो काम वो नहीं कर सकता, क्योंकि वो उसकी एज, उसकी मेंटल एबिलिटी से बियॉन्ड होते हैं। ठीक है जी, वो उसकी लिमिट से ज़्यादा होते हैं, उसकी समझने की कैपेसिटी से ज़्यादा होते हैं। For example, two class child can't do under root questions even guided because it is not developmentally appropriate. अब टू क्लास का बच्चा मुश्किल से वन टू प्लस माइनस ही सीखेगा। ठीक है, अगर आप उसको अंडर रूट के क्वेश्चन सिखाने बैठ रहे हैं तो उसको कभी भी समझ नहीं आएंगे, चाहे आप जितनी मर्जी कोशिश करें। ठीक है, क्यों? क्योंकि ये डेवलपमेंटली अप्रोप्रिएट नहीं है। ठीक है जी, अब ये वाले जो टास्क होते हैं जो बच्चा किसी की सुपरविजन में भी नहीं कर पाता, उनको हम क्या कहते हैं कि वो किस लेयर में आते हैं? Outer most layer, layer number C में आते हैं। ठीक है जी, ये थी हमारे पास जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट की थ्री लेयर्स। ये लोअर लेयर, लोअर लेयर आती है, फिर उसके बाद मिडल लेयर आती है और फिर अपर लेयर आती है। तो mainly zone of proximal development में क्या है, वो वाले टास्क जो बच्चा किसी की गाइडेंस में परफॉर्म कर सके। नेक्स्ट हमारे पास पॉइंट आता है vygotsky का स्कैफोल्डिंग। ठीक है जी, स्कैफोल्डिंग क्या है? It means changing the level of support. बच्चे की लेवल ऑफ सपोर्ट को चेंज करना। Process by which giving instructions by some knowledgeable others to stretch the cognitive ability of the child. वो वाला प्रोसेस जिसमें कोई इंस्ट्रक्टर बच्चे को क्या करता है, नॉलेज देता है उसकी कॉग्निटिव एबिलिटीज़ को स्ट्रेच करने के लिए। ठीक है जी, कोई नॉलेजेबल पर्सन जो जानता है सब कुछ, ठीक है, वो बच्चे को सिखाता है, उसको न्यू स्किल्स बताता है, बच्चे की कॉग्निशन को, उसके थॉट्स को, उसकी थिंकिंग को ज़्यादा करने के लिए, स्ट्रेच करने के लिए और इन्हांस करने के लिए। ठीक है, To move him from core to second layer, ठीक है जी। Educational psychologist focus on the process of scaffolding. Core to second layer, core मतलब कि इनर लेयर, ठीक है जी। इनर लेयर को हम कोर कंसीडर करते हैं, तो बच्चे को कोर से मिडल लेयर तक लेकर जाने के लिए, मतलब उन टास्क से जो बच्चा खुद से कर सकता है, उन टास्क तक लेकर जाने के लिए जो बच्चा किसी की गाइडेंस में कर सकता है, वो उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, स्कैफोल्डिंग। मतलब इस चीज़ पर एजुकेशनल साइकोलॉजिस्ट जो हैं वो ज़्यादा फोकस करते हैं जब उन्होंने बच्चे की कॉग्निशन को इन्हांस करना होता है। ठीक हो गया। और इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, स्कैफोल्डिंग, जिसमें बच्चे को इंस्ट्रक्शंस दी जाती हैं, जो सेकंड लेयर वाला काम है कि कोई इंस्ट्रक्टर उसको गाइड करता है तो फिर वो वो वाला काम परफॉर्म कर सकता है। ठीक हो गया। First, identify the zone of proximal development according to particular age, then find out how we can do scaffolding according to particular developmental age. अब यहाँ पर साइकोलॉजिस्ट का क्या काम है, एजुकेशनल साइकोलॉजिस्ट का, उसने क्या करना है, सबसे पहले बच्चे की जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट को आइडेंटिफाई करना है, ठीक है जी, उसकी एज के मुताबिक, मतलब उसको ये देखना है कि वो कौन से काम है जो बच्चा किसी की गाइडेंस में परफॉर्म कर सकता है ताकि उसकी एबिलिटीज़ और इन्हांस हो, ठीक है जी, उसकी कॉग्निशन और अच्छी हो। तो सबसे पहले उसको वो वाले काम देखने हैं जो उसकी जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट के मिडल लेयर में एग्जिस्ट करते हैं, और उसके बाद उसने देखना है कि वो स्कैफोल्डिंग कैसे कर सकता है, मतलब कैसे इंस्ट्रक्टर गाइड कर सकता है उसको, ठीक है जी। और फिर उसके बाद उसकी डेवलपमेंटल एज के मुताबिक देखना है कि ये ना हो कि वो थर्ड लेयर में चला जाए, ठीक है, वो उन कामों के लिए गाइडेंस ना दे जो बच्चा परफॉर्म नहीं कर सकता, उसको उन कामों के लिए गाइडेंस देनी है जो बच्चा परफॉर्म कर पाए। ठीक हो गया, ये था हमारे पास स्कैफोल्डिंग। थर्ड हमारे पास आता है point language and thought. He give very importance to child language. Vygotsky ने बच्चे की लैंग्वेज को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी है, ठीक है जी। Piaget said language is product of cognitive development. पियाजे ने कहा था, पियाजे भी हमारे पास एक साइकोलॉजिस्ट थे, इन्होंने क्या कहा था, इन्होंने कहा था language is product of cognitive development, तो मतलब लैंग्वेज जो होती है वो कॉग्निटिव डेवलपमेंट का प्रोडक्ट होती है। जब बच्चे की कॉग्निशन डेवलप होती है, बच्चे के थॉट्स डेवलप होते हैं, उसकी थिंकिंग डेवलपमेंट होती है, तो उससे क्या होता है, उसकी लैंग्वेज डेवलपमेंट होती है, ठीक है। जब बच्चे के थॉट्स बनते हैं तो वो ज़ुबान सीखने लगता है। लेकिन vygotsky ने क्या कहा, vygotsky के मुताबिक language is very much important to understand. Language shape the cognition of child. Language जो होती है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है बच्चे के लिए, ठीक है। वो बच्चे की कॉग्निशन को शेप करती है, मतलब बच्चे की थिंकिंग्स को बनाती है, उसके थॉट्स को बनाती है। अब यहाँ पर इन दोनों को कॉन्सेप्ट आपस में क्लैश कर रहा है। पियाजे ने कहा था कि जब थिंकिंग डेवलप होती है, कॉग्निशन डेवलप होती है, तो उसके ज़रिए बच्चा लैंग्वेज सीखता है। लेकिन vygotsky ने कहा था कि जब बच्चे की लैंग्वेज डेवलपमेंट होती है तो उसके ज़रिए उसकी थिंकिंग, उसके थॉट्स और उसकी कॉग्निशन डेवलपमेंट होती है।
ठीक है, तो दोनों ने रिवर्स बात की थी, उल्ट की थी बात। ठीक है, उसके बाद पियाजे ने कहा cognitive development occurs when child explore the world. पियाजे ने कहा कि बच्चे की कॉग्निशन तब बनती है जब वो दुनिया को एक्सप्लोर करता है, उसके थॉट्स, उसकी थिंकिंग तब बनती है जब वो दुनिया को देखता है, उसको एक्सप्लोर करता है। लेकिन vygotsky ने कहा कॉग्निटिव डेवलपमेंट तब होती है जब बच्चा लैंग्वेज सीखता है। ठीक है जी, वही पॉइंट रिपीट हो रहा है। उसके बाद आता है initially child do private speech, self talk, talk to own self and talk to non living things. बच्चा शुरू शुरू में क्या करता है, वो प्राइवेट स्पीच करता है, मतलब वो अपने आप से बातें करता है। ठीक है, सेल्फ टॉक कर रहा होता है, खुद से ही बातें कर रहा होता है या अपने टॉयज़ वगैरह से, नॉन लिविंग थिंग्स से बातें कर रहा होता है। ठीक है जी, बच्चा ये काम करता है शुरू शुरू में, ये कहा था कि इन्होंने, vygotsky ने कहा था। उसके बाद आता है एनिमिज्म। अकॉर्डिंग टू पियाजे, तब he didn't give much importance to it. पियाजे ने एनिमिज्म को कोई ख़ास इंपॉर्टेंस नहीं दी थी। ठीक है, उसके बाद vygotsky ने कहा था कि self talk is very much important. Vygotsky ने सेल्फ टॉक, ये जो सेल्फ टॉक के ऊपर बात आई, इसको भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी। इन्होंने क्या कहा था, it internally relate internal life, self regulation, how he manage and plan things, it revealed all these things. उन्होंने कहा था कि बच्चे की जो सेल्फ टॉक होती है, बच्चा जो खुद से बातें कर रहा होता है, ये किस चीज़ से रिलेट करता है, बच्चे की इंटरनल लाइफ से रिलेट करता है। ठीक है, बच्चे की सेल्फ रेगुलेशन से कि वो अपने आप को सेल्फ रेगुलेशन कैसे करेगा, अपने इमोशंस को मेंटेन करना, वो सब जो है अपने प्लान, अपनी आ, मतलब थिंग्स को मैनेज कैसे करेगा, प्लानिंग कैसे करेगा, ये मतलब फ्यूचर में वो सब कैसे करेगा, ये उस चीज़ से रिलेट करता है कि वो बचपन में सेल्फ टॉक कैसे कर रहा है। ठीक है, तो बच्चे की सेल्फ टॉक बहुत इंपॉर्टेंट होती है, ये कहा था vygotsky ने। उसके बाद बात आती है as a child is growing up this self talk become the inner speech. जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता जाता है तो ये सेल्फ टॉक क्या होती है, उसकी इनर स्पीच। मतलब जब भी कोई बात होती है तो हमारे अंदर से जो एक आवाज़ आती है, हम अंदर में जो एक बात करते हैं, ज़ाहिरन अगर हम कोई और बात कर रहे हों लेकिन हमारे अंदर कोई और बात चल रही होती है तो वो हमारी इनर स्पीच होती है। ठीक है, जो हम, जो हम अंदर से बात कर रहे होते हैं अपने आप से, लेकिन बाहर के लोगों को नहीं पता चल रही होती, वो हमारी होती है इनर स्पीच। तो जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता जाता है उसकी वो जो इनर स्पीच होती है, जो उसकी सेल्फ टॉक होती है, वो उसकी इनर स्पीच बनती जाती है and become a way of self regulation, और उसकी सेल्फ रेगुलेशन का भी तरीका बनती जाती है। ठीक है, पहले बच्चा क्या करता था, सेल्फ टॉक लाउडली करता था। ठीक है, बोल बोल के कर रहा होता था, टॉयज़ के साथ बातें कर रहा होता था। ठीक है जी, अपने आप बातें कर रहा होता था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता बच्चा वो लाउडली के बजाय उसको क्वाइटली करने लग जाता है, अपने ही अंदर करने लग जाता है और आहिस्ता आहिस्ता वो उसका थॉट बन जाता है। वो सिर्फ अपनी सोचों में करता है। ठीक है, अपनी ज़ुबान तक को भी नहीं मूव करता, वो अपनी सोच में वो सारी बातें कर लेता है अपने आप से। ये हमारी क्या बन जाती है, इनर स्पीच। नेक्स्ट आता है the child who do inner speech और सेल्फ टॉक और private speech that are more socially competent.
वो बच्चे जो इनर स्पीच करते हैं, जो सेल्फ टॉक या फिर प्राइवेट स्पीच, ये सारे एक ही चीज़ के नाम है, ठीक है। जो जो बच्चे ये चीज़ करते हैं वो क्या होते हैं, ज़्यादा सोशली कॉम्पिटेंट होते हैं, मतलब सोसाइटी में वो अच्छे से मूव कर सकते हैं, ठीक है जी। More ability of problem solving of social life, अपनी सोशल लाइफ के प्रॉब्लम्स को अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं। More lightly and easily adjust in environment, किसी भी न्यू इन्वायरमेंट में वो आराम से सुकून से एडजस्ट हो जाते हैं, ठीक है जी। Vygotsky give great importance to animism, egocentrism and self talk. इन तीनों को, एनिमिज्म, ईगोसेंट्रिसिज्म और सेल्फ टॉक को Vygotsky ने बहुत इंपॉर्टेंस दी। Child playing is practice of adults life, ठीक है जी। Vygotsky ने इस कंसेप्ट पर भी बहुत सारी बातें की कि बच्चे की जो चाइल्ड की जो उसकी खेलना कूदना होता है कि बचपन में वो किस तरह के खेल खेल रहा है, वो उसकी एडल्ट लाइफ की प्रैक्टिस होती है, मतलब वो आगे जब एडल्ट लाइफ आएगी तब भी वहाँ पर जाकर भी वैसे ही काम करेगा, ठीक है। तो वो क्या है, इस बारे में क्या कहा उन्होंने, He said the child playing is practice of adult life. These plays, fantasy games develop or shape the child personality, cognitive style and enhance the child's cognition. उन्होंने कहा था कि बच्चे के जो प्लेज होते हैं, जो उसकी फैंटेसी होती है, मतलब जिस किस्म के वो कार्टून्स देखता है, फेरी टेल्स देखता है या फिर वो एक्शंस वाले देखता है, मतलब जिस किस्म के बच्चे के चाइल्डहुड में एक्टिविटीज़ होती हैं, उसकी गेम्स होती हैं, उसके प्लेस होते हैं, वैसे ही बच्चे की पर्सनैलिटी डेवलपमेंट होती है, ठीक है। बच्चे की कॉग्निशंस वैसे के वैसे होती हैं, स्टाइल्स, और वो उनको इन्हांस करता जाता है, और इसी तरह बच्चे की एडल्ट लाइफ में भी वैसे ही उसके थॉट्स होते हैं, ठीक है जी। नेक्स्ट हमारे पास आता है in zone of proximal development the inner layer which child can do independently if child just do these skills then cognition not develop much. यहाँ पर हमारे पास जो जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट में जो इनर लेयर होती है, जो कोर होती है, वो वाले काम जो बच्चा इंडिपेंडेंटली आराम से परफॉर्म कर सकता है विदाउट एनी गाइडेंस, अगर बच्चे को सिर्फ वो काम करने दिए जाएँ तो इसमें क्या होता है, बच्चे की कॉग्निशन ज़्यादा डेवलप नहीं होती, ठीक है। वो वो वाले काम सिर्फ कर रहा है जो ऑलरेडी उसको करने आते हैं, तो न्यू वो कुछ नहीं सीख रहा, उसकी कॉग्निशन कोई स्ट्रेचिंग नहीं हो रही है, कोई न्यू चीज़ उसमें नहीं जा रही है। But the middle layer is important. अब जो मिडल लेयर है वो वाले काम जो बच्चा किसी गाइडेंस में अच्छे से कर सकता है, वो वाले काम ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Where knowledgeable adults give careful supervision to child with relevance to particular task, here child's cognitive abilities grow. अब वो वाले काम जो बच्चा किसी की गाइडेंस में कर सकता है, अगर उन कामों पे ज़्यादा फोकस किया जाए, वो ज़्यादा काम बच्चे से करवाए जाएँ, तो बच्चे की कॉग्निटिव एबिलिटीज़ अच्छे से ग्रो करती हैं, स्ट्रेच होती हैं, इन्हांस होती हैं। यहाँ पर हमारे पास कॉग्निटिव Vygotsky की थ्योरी एंड हो गई, वो कंप्लीट नहीं हो सकी क्योंकि उनकी थर्टीज़ में ही डेथ हो गई थी ट्यूबरकुलोसिस की वजह से, ठीक है जी। नेक्स्ट उनकी थ्योरी को लोगों ने इन पर काम तो किया, लेकिन वो क्या हुआ कि वो वैलिडेट होती रही ज़्यादा और एक्सटेंड नहीं हुई, ठीक है जी।
Evaluating Vygotsky's theory, Piaget and Vygotsky both, both theories are constructivist. दोनों की थियरीज ही कंस्ट्रक्टिविस्ट थी, लेकिन वाइगॉट्स्की की क्या थी, सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट थ्योरी थी, ठीक है जी। It emphasize on social context of learning and construction of knowledge through social interaction, social interaction. क्या किया था वाइगॉट्स्की ने? ज़्यादा सोशल चीज़ों पे फोकस किया था, मतलब इन्वायरमेंट पे, हमारे सोशल बिहेवियर पे, सोशल इंटरेक्शन में हम अपनी सोसाइटी में कैसे लोगों के साथ इंटरेक्ट करते हैं, इस चीज़ पे उन्होंने ज़्यादा, और नॉलेज इससे कैसे डेवलप होता है, तो इस चीज़ पे उन्होंने फोकस किया था। इस वजह से इनकी अप्रोच को हम <clears throat> सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच भी कहते हैं, ठीक है जी। ये थे हमारे पास वाइगॉट्स्की की थ्योरी, ठीक है जी, जिसमें मेन इनके थ्री पॉइंट्स थे। कौन कौन से थे? Language and thoughts, scaffolding and zone of proximal development. I hope आपको अच्छी समझ आई होगी। If you have any query you can freely ask in the comment box. Thank you so much and अल्लाह हाफिज़।